नमस्कार मैं हूँ आपके साथ इंशा नेश्टनल डूटीटीफर पे आप सभी का बहुत वस्वागत है ये खबर सिधार्त नगर से आली है बच्चे को भी चोट आई है इस घटना में महिला को मारने पीतने बालों में महिला के पती समेट 6 लोगों पर महिला एवं उसके भाई ने आरोप लगाया है वही मामले में पीड़ित ने चिलहीया थाना में तैरीर भी दी है और पुलिस द्वारा मामले में जाच की जा रही है लेकिन अभी तक मुकर्मा दर्जु नहीं हुआ है वही महिला ने मीडिया के सामने अपने बात कहकर नियाई की गोहार लगाई है सिधार्त नगर से असदुला सिद्धी की रिपोर्ट शिद्धी के पाँच भी गाह उंडप ले रहे हैं पांच हिस्सा मिला रहा है जबर्जस्ति का ट्वा लगे है गया रोग है लाठी रंडस मारी फ्ट में चूट लाग आ। पैर में लाग है गटड़ी के दबा दे अगए सब लोग मिलके मारी है सराज उल्ला, सफात उल्ला, मुहम्मद रफिल, सराफत अले, सरात उल्ला ये रिस्ते में आपके कौन है जेट लागत है, देवर लागत है, आदमी हुआ, सबसूर हुआ, पिती आने कि आपको छोड़ दियां ये लोग, अब बच्चे का क्या मामला भी मला ह distingu कितने में राप, चार में राप कई सिकायद कीया बछेगें की सुनवाई कुछ नहीं है, क्या चाहती है, में ही चाहते कि कारवाई की ती, आ कौन लोग थे वो सराफात अली सरातुला अर हजरत अली बढ़पुर के रहने वाले हैं आपके पहन का क्या नाम है क्यों मारा उसको गेहू के लिए मारे हैं और नाम है फातिमा खातून इसमें कैसी हालत है इसमें ठीक है तब चालू हो गया है तकि दो तिन दिन से नहीं चाल पेट में और लड़का खराब हो गया चार महीं तो अब मेरी बहन की साधी हुआ था उनके रिष्टेदा मतलब परदार लोग मारे हैं उनके लिए पती भी मारा है पती भी मारा है क्या बहान अलग रहती है क्या पती से अभी अलग कर दिये हैं दो महीने से उन लोग चढ़ सब लोग आपको भी चोटा आया था चोटा हमारे देख लिए यहां पर डंदा लगा था पीट में डंदा लगा था पीट में डंदा